बैंक ओफ इंडिया के रिटायर और पैंसनर्स संगठन का साथवा वार्षिक सम्मेलन 18 दिसंबर को उत्सो भवन में आयोजित होगी जिसमें सभी सदश भाग लेंगे जहां सभी एक जुठ होकर समश्याओं से अगत होने और उनके लिए हो रहे कारिप पर विचार किया जाएगा वहीं पूरे मामले पर मीडिया को जानकारी देते हुए जनरल सेकेर्टरी ने बताया कि कल की होने वाले कारिक्रम में करीब 225 सदश भाग लेंगे जहां विगत एक साल के हुए कारियों सहीद आगे किस तरह से कारिकरने पर भी चर्चा की जाएगी Bank of India के Pensioners and Retired संगठन हमेशा सभी कर्मियों के हिद में कारे करती है और आगे भी करती रहेगी Bank of India Pensioners and Retired Assessions के कल 7 General Body Meeting होने जने रहे हैं जहां आपकर पूरे जारखांट छेत्र से 225 मेंबर्स इसमें जोगदान करेंगे हमने जो काम काच किया इनिक लिवल में इसका पर जलेचन होगा हमने एक दूसरे के साथ सजा करेंगे कि हमको आगे का काम क्या करना चाहिए क्योंकि हमारे जो All-India इसू है जो इसके लिए हमने बहुत तीसे लड़ाए लग रहे हैं जो हमको तीस साल से हमारे मांगे नहीं मानी जा रहे है उसके पर भी चर्चा करेंगे हमारे बीच कल हमने और बात करेंगे अपने एक साल का जो लिखा उन्हों ही हमें हमारे मिंबरों को पूरे अपने इंडर्ची लेवल में जो इसके बारे जान करेंगे भी इसाहा mau?. प्रवाइब करना है हमें अपना कॉंसलिटी स्टाथश चाहिए हम दिमांड करते हैं कि हमारे जो भी युश्यूज है इसका उस इस हमारे इसका इसका और हम इभी चाहते हैं हमारे हेल्थ इंसॉजर्ण्स है उसके लिए बैंक का जोगज़न रहे प्रेमियम में जो वरकिंग इंपराइज को जो मिलते हैं वो हमें मिलना चाहिए क्योंकि हमारे बैंक के चेर्मेन हमारे बैंक के इडी इन्हों को स्थाप को 100% वेडिकेल एड मिलका है यो हमें नहीं दिया जाता है इसके यह भी है मेरा दिमांड है हमारे नाम जी सेंगुपता जनल सेरेटरी बैंक अप इंडिया पेंशन और इसेशन आए जार्खान